जिले की 75 बड़ी खबरों का। Dimple Yadav ने लोकसभा में ली शपथ, सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव के साथ पहुंची संसद, धर्मेंद्र यादव भी साथ रहे। विनय कुमार पाठक की और मुश्किलें बढ़ी, एसटीएफ ने विश्वविद्यालय से मांगी आरबीएस कॉलेज की प्रबंध समिति के अनुमोदन की फाइल। मेरठ में युवती दादी अम्मा के कुंडलों के लिए बदमाशों ने भिड़ी, साहसी बेटी के हौसलों को शहर ने किया सलाम। बुंदेलखंड की संस्कृति को सहेजेगी सरकार, किलों का होगा कायाकल्प। बुलंदशहर में जीएसटी विभाग के खिलाफ व्यापारियों का प्रदर्शन, सरकार से जीएसटी की कार्रवाई बंद करने की मांग। 10,000 करोड़ की ठगी में शाइन सिटी के निदेशक राशिद नसीम की दुबई से भारत लाने की कार्रवाई शुरू। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी बोले, अपना पराया ना देखें, जिताऊ प्रत्याशियों के नाम सुझाएं स्क्रीनिंग कमेटियां। मायावती बोली, आजम खान की सीट पर जानबूझकर कम करवाई गई वोटिंग। ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2023 से कनाडा, जर्मनी, मैक्सिको और लंदन से यूपी में आएगा बड़ा निवेश। अलीगढ़ में नगर निगम के खिलाफ खोला मोर्चा, वार्ड नंबर 69 के लोगों में आक्रोश। बुलंदशहर में पुलिस और बदमाश के बीच हुई मुठभेड़, मुठभेड़ में इनामी बदमाश चढ़ा पुलिस के हत्थे। फर्रुखाबाद में एसपी के कुशल निर्देशन में जिले का नाम हुआ रोशन, आईजीआरएस मासिक मूल्यांक रिपोर्ट में अव्वल रहे 7 थाने। गाजीपुर में कैबिनेट मंत्री अनिल राजभर का बयान, बसपा प्रमुख पर कसा तंज, विकास कार्यों का लोकार्पण करने पहुंचे थे राजभर।
गोंडा में संदिग्ध परिस्थिति में युवक हुआ लापता, ग्राम खोदा हरिपुरवा का है मामला। कानपुर में शराब ठेके में बेची जा रही थी नकली शराब, मुखबिर की सूचना पर आबकारी विभाग ने की छापेमारी। LUCKNOW में पुलिस ने भारी वाहनों पर लगाई लगाम, राजधानी में नहीं भारी वाहनों की एंट्री। मथुरा में वृंदावन पहुंचे अखिलेश यादव, बांके बिहारी का लिया आशीर्वाद। प्रयागराज में विश्व के सबसे बड़े धार्मिक मेले की 6 जनवरी से होगी शुरुआत, जिला व मेला प्रशासन युद्ध स्तर पर तैयारियों में जुटा। गोंडा में यात्रियों में से भरी बस पलटी, हादसे में कई यात्री हुए घायल। गोंडा में कागजों पर बनी सरयू नहर परियोजना, अफसरों की लापरवाही आई सामने। कानपुर में बांग्लादेशी नागरिक को पुलिस ने किया गिरफ्तार, 14 लाख रुपए से अधिक नकद भी बरामद किया। कानपुर में गांधी भवन को लाइटों से सजाया गया, इतिहास को लेजर शो के जरिए किया जाएगा प्रदर्शित। अमेठी में अज्ञात वाहन ने ट्रैक्टर ट्रॉली को मारी टक्कर, ट्रैक्टर ट्रॉली अनियंत्रित होकर डिवाइडर से टकराई, चालक की मौके पर ही दर्दनाक मौत। औरैया में तहसील परिसर बना जुआरियों का अड्डा, जुआ खेलते वीडियो हुआ सोशल मीडिया पर वायरल। चंदौली में जमीनी विवाद को लेकर दो पक्षों में मारपीट, दोनों पक्षों में जमकर चले लाठी डंडे, दोनों पक्षों से कई लोग हुए घायल। LUCKNOW में आबकारी विभाग को बड़ी सफलता, अवैध शराब के साथ 3 लोगों को गिरफ्तार किया। देवरिया में कार की टक्कर से बाइक सवार युवक की मौत, हादसे में 2 लोग हुए गंभीर रूप से घायल, घायलों को मेडिकल कॉलेज में कराया गया भर्ती।
हमीरपुर में चोरों के हौसले बुलंद, दो युवक सड़क किनारे खड़ी बाइक लेकर हुए फरार। हरदोई में ट्रक ने बाइक सवारों को मारी टक्कर, हादसे में मां बेटे समेत 3 लोग गंभीर रूप से घायल, शादी से लौट रहे थे बाइक सवार। कानपुर में पशु चिकित्सा विभाग की लापरवाही आई सामने, कैटल कैचिंग ट्रक में गर्भवती गाय को किया बंद। कानपुर में महाराष्ट्र में छात्र की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत, परिजनों ने हत्या का लगाया आरोप, पीएम मोदी महाराष्ट्र सरकार से लगाई न्याय की गुहार। कानपुर में स्टंटबाजों को पुलिस ने किया गिरफ्तार, हवाई पट्टी पर हुड़दंग व स्टंट करते थे बाइकर्स। पुलिस कमिश्नरेट ने कई थानों के प्रभारी निरीक्षकों के किए स्थानांतरण, बाजार, खाला, मदेगंज, सैरपुर समेत कई थाने के प्रभारियों का हुआ फेरबदल। LUCKNOW में कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा रविंद्रालय से शुरू हुई कांग्रेस की प्रादेशिक यात्रा, भारी संख्या में कांग्रेसी कार्यकर्ता रहे मौजूद। व्यापारी जीएसटी अधिकारियों के छापेमारी का करेंगे विरोध, जीएसटी अधिकारियों का घेराव करेंगे व्यापारी, टिम्बर एसोसिएशन ने जताया विरोध। LUCKNOW एयरपोर्ट पहुंचे बीकेयू के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत, किसानों ने राकेश टिकैत का किया स्वागत। एयरपोर्ट पर पीड़ित किसानों ने राकेश टिकैत से बयां किया अपना दर्द। रामपुर में भड़काऊ भाषण मामले में सुनवाई, 2019 के लोकसभा चुनाव में आजम खां पर दर्ज हुआ था केस। श्रावस्ती में गायब शिक्षक अनिल यादव का शव बरामद, भकला पुल के पास राप्ती नदी में मिला शिक्षक का शव। मेरठ में कार व कुंडल की मांग पूरी न होने पर दिया 3 तलाक, बुलंदशहर में विवाहिता को घर से निकाला। आने वाले समय में ढहेगा मैनपुरी का किला, निरहुआ बोले मैनपुरी खतौली में जनता विकास की तुलना करेगी, उन्हें गलती का एहसास होगा। रिटायर्ड डीआईजी पीके मिश्रा की पत्नी अरेस्ट, 18 साल पुराने हत्याकांड में दोषी करार होने के बाद फरार थी अलका मिश्रा, भाजपा से रही है पार्षद।
मेरठ में घर से बुलाकर 12वीं के छात्र की हत्या, शरीर पर धारदार हथियार के जख्म, जंगल में फेंका शव। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने बाबा विश्वनाथ के किए दर्शन, बोले बेहतर काम के बावजूद भाजपा सरकार नहीं बनी, जो हुआ उसको बाद में देखा जाएगा। मथुरा में छह लड़कों ने युवक की हत्या की, भतीजे के बर्थडे से आए थे हत्यारोपी, शराब पीने से मना किया तो पीट पीट कर मार डाला। नोएडा एक्सप्रेस पर 80 किलोमीटर की रफ्तार से दौड़ेगी गाड़ियां, स्पीड लिमिट होगी कम, पहले 100 किलोमीटर प्रति घंटा थी। यमुना पर 15 दिसंबर से लागू नया नियम। लैब में मिलेगी सुविधा। 47 मैनपुरी में सपा को वोट नहीं देने पर मारी गोली, कार में डालकर ले जा रहे थे गांव वालों ने पीछा किया तो चलती गाड़ी से फेंक कर भागे। फिरोजाबाद में मेडिकल छात्र की हत्या के बाद प्रदर्शन, सरकार से लगाई न्याय की गुहार। सपा को वोट नहीं देने पर मारी गोली, मेडिकल छात्र की हत्या के बाद प्रदर्शन हुआ। सिविल अस्पताल पहुंची फायर ब्रिगेड की टीम, अग्निशमन यंत्रों का लिया जायजा, लिफ्ट में आग से निपटने के इंतजाम भी देखे। महाराजगंज में निकाय चुनाव ने पकड़ी रफ्तार, घर घर घूम रहे प्रत्याशी, मतदाताओं को रिझाने की कर रहे कोशिश। गोंडा में जमीन घोटाले का एक और मास्टरमाइंड गिरफ्तार, फर्जी तरीके से अभिलेख तैयार करते थे आरोपी, पीड़ित ने कोतवाली में दर्ज कराया मुकदमा। हरदोई में मनाई गई महाकवि सुब्रमण्यम भारती की जयंती, भारती भाषा उत्सव के कार्यक्रम में शामिल हुए बच्चों ने उम्दा प्रदर्शन से मनमोहा। गोंडा में जंगली जानवर का आतंक, लगाया गया पिंजरा, 4 लोगों को कर चुका है घायल, एक महिला की हो चुकी है मौत। फतेहपुर आपकी प्रांतीय उपाध्यक्ष ने की समीक्षा बैठक, कहा निकाय चुनाव में आम आदमी पार्टी सरकार जीत का क्या गुरु मंत्र। गाजियाबाद में क्षेत्रीय विधायक ने बिजली घर का किया निरीक्षण, स्थानीय जनता की समस्याओं के निस्तारण के आदेश दिए।
गाजियाबाद में जीएसटी की छापेमारी से व्यापारी परेशान, डासना चेयरमैन ने व्यापारियों से की बातचीत। गाजियाबाद में अवैध संबंधों के शक में युवक की हत्या, धारदार हथियार से की गई निर्मम हत्या। संभल में दो महिला तस्कर गिरफ्तार, अवैध स्मैक और नकदी हुई बरामद। गोंडा में बस की ट्रैक्टर से जोरदार भिड़ंत, हादसे में यात्री गंभीर रूप से घायल। फरीदाबाद में दो महिला कर्मचारियों की हुई मौत, युवतियों का फांसी से लटकता मिला शव। कौशाम्बी में बेटी से मिलने गए युवक पर जानलेवा हमला, होश में आने पर युवक बोला, पत्नी के भाइयों ने की जान से मारने की कोशिश। LUCKNOW में एलडीए के जोन 6 में फिर गरजा बुलडोजर, यजदान पर एक बार फिर शुरू हुई ध्वस्तीकरण की कार्रवाई। प्रयाग नारायण रोड पर बना है यजदान अपार्टमेंट। अमेठी का पास इलाका आवास विकास कॉलोनी बदहाल, पूरी कॉलोनी में लगा गंदगी का अंबार, बरसात में बन जाता है तालाब। शामली में विवाहिता की मौत, परिजनों ने ससुरालियों पर दहेज की अतिरिक्त मांग के चलते हत्या करने का आरोप लगाया। सिंगाही की बेटी ने अमेरिका में नाम किया रोशन, मेडिकल कॉलेज में पोस्ट डॉक्टरल फेलो के पद पर हुई नियुक्ति। इटावा में व्यापारियों ने जीएसटी का पुतला जलाया, बाइक रैली निकालकर जताया विरोध, उपचुनाव की हार का बदला लेने का आरोप लगाया। तापमान गिरते ही आलू की फसल पर मंडराया खतरा, पाले से सबसे अधिक होता है नुकसान। बरेली में उद्यान विभाग किसानों का करेंगे जागरूक। कानपुर देहात में लिपको ने काली पट्टी बांधकर जताई नाराजगी, समस्याओं का निदान न होने पर धरने की तैयारी में कर्मचारी।
हरदोई में किसानों ने लगाए लंगूर के कट आउट फोटो देखकर भाग रहे बंदर। किसानों ने कहा उनका प्रयोग रहा सफल, अब फसल सुरक्षित। LUCKNOW के इस्माइलगंज में पानी की पाइपलाइन फटी, 2000 से ज्यादा परिवार हुए परेशान। जल कल कार्यालय घेरने की दी चेतावनी। फतेहपुर में 5 सूत्री मांगों को लेकर धरना प्रदर्शन। स्वास्थ्य कर्मियों ने उपवास रखकर मुख्यमंत्री के नाम भेजा ज्ञापन, आंदोलन की दी चेतावनी। हमीरपुर में खाद के लिए जद्दोजहद, लाइनों में लगे बूढ़े बुजुर्ग और महिलाओं सहित बच्चे, समय पर खाद नहीं मिली तो होगा बड़ा नुकसान। गोरखपुर एयरपोर्ट होगा हाईटेक, फ्लाइट लेट या कैंसिल होने से पहले मिलेगा मैसेज, सर्दी से बचने के लिए लगाए जाएंगे हीटर। उन्नाव में अग्निशमन अधिकारी ने बैंकों का किया निरीक्षण, दमकल कर्मियों ने एक दर्जन बैंकों की देखी हकीकत, मिली खामियां। लाश लेकर जा रहे एम्बुलेंस ट्रैक्टर ट्रॉली से टकराई, 3 घायल। मुंबई से गोंडा जा रही थी एम्बुलेंस, झांसी में ड्राइवर को झपकी आने से हुआ हादसा। 75 जिले की 75 बड़ी खबरों में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।